नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel जिसका नाम है CivilPlusIt Techno। तो दोस्तों आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं expressway of India. India में expressway क्यों बनाए जाते हैं, इसका क्या लाभ है और इसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, उसके बारे में पता करेंगे। expressway को हाई क्लास ऑफ रोड भी कहा जाता है और इसे काउंट भी किया जाता है। भारत में expressways कंट्रोल्ड एक्सेस हाईवे कहा जाता है। यहाँ इंट्रेंस और एग्जिट को रैंप के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। रैंप्स को expressway के टाइम पर ही इस प्रकार से डिज़ाइन किया जाता है कि expressway को कंट्रोल किया जा सके। इस प्रकार से national highway को ग्रेड रोड का कहा जाता है। इसमें से कुछ रोड जो हैं वो असेस कंट्रोल expressway में आते हैं, पर फिर भी इनको expressway नहीं कहा जाता। उदाहरण के तौर पर हम बिजू expressway और रायपुर बिलासपुर एक्सप्रेस को ले सकते हैं। इनमें से कुछ टर्म्स निकल कर आती हैं कि access control highway, national highway और at grade roads क्या होते हैं। तो इसमें जो पहला है वो है असेस कंट्रोल हाईवेज। वो हाईवेज होते हैं जिनको हाई स्पीड व्हीकल्स के लिए डिज़ाइन किया जाता है। पूरी तरह से ट्रैफिक को कंट्रोल किया जाता है। उस प्रोसेस को traffic flow ingress and egress regulated कहते हैं, जिसको हम आम भाषा और कॉमन इंग्लिश टर्म में फ्रीवे, motorway और expressways कहते हैं। इनको थ्रोवे और पार्किंग वे भी कहा जा सकता है। ये लिमिटेड असेस हाईवे होते हैं जिन पर ट्रैफिक काफ़ी कम पाया जाता है। इसमें सेकंड जो है हमारे पास वो है national highway. National highway वो होते हैं जो स्टेट्स को आपस में जोड़ते हैं। भारत में national highway का एक पूरा नेटवर्क है जो कि ministry of road transport and highway के द्वारा कंट्रोल किया जाता है। इसे कंस्ट्रक्ट और मैनेज करने के का काम national highway authority of India यानी कि NHAI करती है। इसके अलावा national highway and infrastructure development corporation limited और पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट जिसे PWD भी कहते हैं, दोनों ही national highway authority of India के अंडर काम करती हैं और दोनों ही इसके पार्ट हैं। इसमें से आपको बता दूं कि national highway authority of India यह एक ऑटोनोमस एजेंसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिसको 1995 में बनाया गया था, जो कि रिस्पॉन्सिबल है और management of network over 50,000 kilometre of national highway.
National highway out of one lakh thirty two thousand four hundred ninety nine kilometre में से, जो कि पूरे भारत में है। National highway authority of autonomous agency है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिसको उन्नीस सौ पचानवे में बनाया गया था, जो कि रिस्पॉन्सिबल है management of network over fifty thousand kilometre of national highway out of one lakh thirty two thousand four hundred ninety nine kilometre में से, जो कि पूरे भारत में फैला हुआ है। National highway authority of India एक नोडल एजेंसी है ministry of road transport and highway की। नेशनल हाईवे ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर, जिसका उद्देश्य है satellite mapping of highways. Sukhbir Singh Sandhu IAS present chairman of National Highway Authority of India since 28 October 2019। Sukhbir Singh Sandhu ji जो कि चेयरमैन है national highway authority of India, जो कि 28 अक्टूबर 2019 को बने थे। इसमें जो तीसरा स्टेप है वो है at grade roads. At grade roads को हम इंटरसेक्शन ऑफ रोड भी कह सकते हैं, जहां पर दो या दो से अधिक रोड कन्वर्ज, डाइवर्ज, मीट और क्रॉस करते हैं। यहाँ पर मैं आपको भारत की दो और कंपनी से एजेंसी के बारे में बताता हूँ, जिसमें पहली है national highway and infrastructure development corporation limited. यह एक भारत की कंपनी है जिसको 2014 में बनाया गया था और यह रिस्पॉन्सिबल है management of network over 5000 kilometre of national highway out of one lakh fifteen thousand kilometre in India. It is a nodal agency of minister of road transport and highway. इसके अलावा आपने कॉमन नेम सुना होगा, टर्म सुनी हुई जिसको पीडब्ल्यूडी कहते हैं। मोस्टली लोग यहाँ पे दे, हमारे देश में जानते हैं कि पीडब्ल्यूडी क्या होता है। तो उसके बारे में आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताता हूँ। Basically central government of India के द्वारा कंट्रोल किया जाता है पीडब्ल्यूडी को, जिसका काम कंस्ट्रक्ट करना होता है और मैनेज करना होता है, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को पब्लिक सेक्टर्स वर्क के लिए यूज़ करती है पीडब्ल्यूडी को। PWD ministry of urban development और अभी इसे ministry of housing and urban affairs कहा जाता है। पीडब्ल्यूडी बेसिकली डील करती है construction of building, roads, bridges, flyover, complicated structures like stadium, auditorium, laboratories, bunkers, border fencing, border roads और हिल रोड्स के लिए। तो दोस्तों, होपफुली आपको एक्सप्रेसवेज के बारे में पता चला हो और यहाँ पे आपको पीडब्ल्यूडी के बारे में भी पता चला होगा उसका क्या काम है। तो वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए एंड कीप वॉचिंग।